यार एक्सपीरियंस आज टैलेंट से जीत गया। तभी तो भाई सानिया मिर्जा के हस्बैंड, नहीं नहीं सॉरी सॉरी, सना जावेद के हस्बैंड, सानिया मिर्जा के एक्स हस्बैंड यानी कि शोएब मलिक ने
भाई मैं सोचूं यार कहाँ पीएसएल एट में बैठे हो क्या अभी तक आप?
अरे यार क्या करूं यहाँ, मतलब <laughs> बहुत जल्दी से हो जाता, पता ही नहीं चलता। मुझे लग रहा है कि सानिया मिर्जा को भी बाद में पता लगा शादी हो गई क्या, ये पोस्ट आ गया था। हाँ खैर match पे आते हैं, हाँ मैच पे आते हैं।
अच्छा let's not let's not go there यार।
तो एक बॉल चार तीन रन, उससे पहले आऊँ तो कहीं ना कहीं जमान खान वर्सेस शोएब मलिक में एक मेंटल बैटल जमान खान ने ऑलमोस्ट जीत ली थी। यार ये वो लड़का जिसने पिछले सीजन में एक ऐसा ही क्रंची मैच जिताया था, आज फिर उस सिचुएशन में था, आठ रन चाहिए थे छह बॉल में और ऑलमोस्ट उसने अपनी टीम को जिता दिया था।
यस ऑलमोस्ट जीत ली थी।
बस एक माइनर मिस्टेक लास्ट पे और शोएब मलिक का वो सालों का एक्सपीरियंस भारी पड़ गया। मैं हूं असद, मेरे साथ है फारूक। फारूक, पीएसएल में कराची की वो जो नाव थी इतनी डूबी हुई चल रही थी, जिसके जो सिपे सालार, जिसके कैप्टन शान मसूद हैं, आप कैसे भी कैप्टन मानो, नाव को मानो या टीम के मानो, वो लगभग पूरी कोशिश में डुबाने के, मगर समहाउ कैसे न कैसे कभी कैरन पोलार्ड कभी शोएब मलिक उस नाव को सर्वाइवल देते चले जा रहे। लेकिन कहानी कराची की, कहानी शोएब मलिक की और कहानी जमान खान की
और कहानी पाकिस्तान के उस कप्तान की जो जब से पाकिस्तान का कप्तान बना है तब से मानो किस्मत पता नहीं किस चीज से लिख दी गई है, क्योंकि उसके बाद दो बार पीएसएल जिता चुका है अपनी टीम को, लगातार दो बार जिता चुका है।
लगातार पहला कैप्टन
और वो देख करके पाकिस्तान का उसे कप्तान बनाया गया टी ट्वेंटी क्रिकेट का कि भाई कुछ इसमें ऐसी बात है जो वहां कमाल कर रहा है तो यहाँ भी करेगा।
फॉर्मेट में।
और यहाँ जब से कप्तान बने हैं,
बता दो नाम, बता दो, समझ गए होंगे वैसे सब।
जब से Shaheen Shah Afridi, as you know के जब से बाबर आजम को हटा करके शाहीन शाह अफरीदी को कप्तान बनाया गया, उसके बाद शाहीन एक मैच जीते हैं न्यूजीलैंड के खिलाफ,
<laughs> एक, हाँ, और एक पीएसएल में बस, वो भी तब जब बाहर हो गए थे, जिस दिन दोपहर में बाहर हुए, शाम को होश आया, अब कुछ नहीं हो सकता, चलो एक जीत जाते हैं।
एक पीएसएल में, मतलब <laughs> अब कुछ नहीं हो सकता, चलो एक जीत जाते हैं। और एक पॉइंट बारिश ने दे दिए थे।
वो तो कुदरत का निज़ाम।
ठीक है, तो मतलब कुल मिलाकर यह है कि हालत इतनी खराब है कि अब लोग यहां तक सवाल कर रहे हैं कि क्या इस बंदे को टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में कप्तान बनाकर ले जाओगे आप?
आ, क्या पाकिस्तान की नैया डुबाओगे आप?
क्या बाबर आजम वापस आएंगे?
क्या रिजवान को कैप्टन बनाना चाहिए?
ये भी हो सकता है।
कुछ ऐसी बातें चल रही हैं पाकिस्तान के अंदर, आप सोशल मीडिया पे देखेंगे तो आपको खूब मिलेंगे आराम से।
जी हम्म
आ, कहानी अगर आज के मैच की देखेंगे तो मोर और लेस अगर एक पॉजिटिव चीज चाहिए तो वो फखर जमान है।
जी हाँ, फाइनली टच में आए,
वो पाकिस्तान और लाहौर कलंदर दोनों के लिए अच्छी चीज़ है, क्योंकि लाहौर कलंदर अगले सीजन की तैयारी कर रहे हैं।
दोनों के लिए, दोनों के लिए अच्छी चीज है।
<laughs> वहाँ पे फखर जमान की फिफ्टी आ जाती है, सऊद शकील तो नहीं है इसमें, अब अब्दुल्ला शफीक, हाँ अब्दुल्ला शफीक अच्छा खेलते हैं, डेविड वीसे अच्छा फिनिश करके देते हैं, हाँ तीन छक्के लगाए बड़े शानदार।
हाँ वही मैं कह रहा हूँ, कौन सा अब्दुल्ला शफीक, डेविड वीज़े ने कमाल करा आज यार। लास्ट में वो जो थोड़े से रन बना देता है ना एक इंसान कैमियो आकर के, वही मैच वही रन है जो असल में आपको बचा लेता है या जिता देता है।
अरे बहुत होता है भाई वो, बिल्कुल। आप सोचो ना, आप डेढ़ सौ पे होते,
हाँ, आप डेढ़ सौ पे होते और वीजे ने आकर के नौ बॉल में चौबीस रन कर दिए।
चौबीस रन, और सिकंदर रजा ने एक अच्छा फिनिश दिया,
अब नौ में चौबीस कर दिए, सिकंदर रजा ने सोलह में बाईस कर दिए। ये लास्ट में जो पचास रन आए, इस पचास रन ने आपको इतनी अच्छी सिचुएशन में डाल दिया कि वहां से आप खैर लास्ट तक आ गए थे, लास्ट तक आ गए थे, लास्ट बॉल पर वो वाइड यॉर्कर का अटेम्प्ट थोड़ा सा 19-20 हो गया, थोड़ा सा ऐसा हो गया कि वो फुल टॉस में कन्वर्ट हो गई और शोएब मलिक, हाँ बिल्कुल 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 आठ रन डिफेंड कर रहे हो, जाहिर सी बात है।
बिल्कुल। और लास्ट बॉल पे मैच फिनिश हुआ है। बट फारूक एफर्ट पे पूरे सौ नंबर जमान खान के यार, आप आठ रन डिफेंड कर रहे हो शोएब मलिक जैसे, और ऐसा नहीं खाली शोएब मलिक हो, आ, ऐसी बात मतलब खाली शोएब मलिक हो तो समझ में आता है, जबकि अनवर अली खेले तो वो छक्के लंबे टांगते हैं, ठीक है, आरफा अरफात मिनहास, फिर हसन अली, ये तीनों के तीनों अच्छे हिटर थे, तो ऐसे में आप सिंपल कह सकते हो कि ये हल्के नहीं थे।
नहीं बिल्कुल हल्के नहीं थे, सही बात है,
तो उसके बाद वहां पे आप छह रन आठ रन डिफेंड करते हो, लास्ट में तीन रन छोड़ते हो, तो you have done your job pretty.
Exactly.
आपको अपना मुंह लटकाने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। आई वुड स्टिल से कि तुमने अच्छा काम किया, बट एक्सपीरियंस बहुत ज्यादा है यार दूसरी तरफ।
रन एक्सपीरियंस बहुत ज्यादा और रन पहले आ गए, उससे पहले रन आ गए।
हाँ
लास्ट ओवर में अगर आप आठ रन दोगे तो आप उम्मीद यही करोगे कि तीन चार बॉल में मैच खत्म हो जाएगा। अच्छी बात यह है कि मैच लास्ट बॉल तक गया और कुछ खास बच, शाहीन अगर आज जीतते तो शाहीन का मोराल जरूर बूस्ट हो जाता, लेकिन अब ठीक है
बिल्कुल। खैर शोएब मलिक ने वैसे पता है फारूक इस ओवर के लास्ट बॉल पे चौका लगाया, उन्नीसवें ओवर के लास्ट बॉल पे चौका लगाया, तो तभी वो नौ रन आए शाहीन शाह अफरीदी के ओवर से, वरना जमान के पास थोड़े से ज्यादा और रन होते डिफेंड करने के लिए, वो दो विकेट आ नहीं है, मतलब बहुत सी चीजें वो होता और होता तब हम बहुत कुछ कर सकते हैं,
जी, बहुत सी चीजें होता, बट ओल्ड इज गोल्ड तो
जाने देते हैं खैर उस बात को। लेकिन शाहीन शाह अफरीदी सवालों के घेरे में आते हुए ऐसे में सवाल आता है कि क्या वाकई में आपको लगता है कि शाहीन शाह अफरीदी के साथ पाकिस्तान टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जीत सकता है, या फिर ऑप्शंस में कुछ और देखने का वक्त आ गया है, क्योंकि इसी पीएसएल के दम पे कप्तानी मिली थी और इसी पीएसएल के दम पे कप्तानी जा भी सकती है।
जा भी सकती है।
आपको क्या लगता है, आप हमें कमेंट में जरूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक और शेयर जरूर करें, जाते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करते जाएं।